हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टो माई चैनल, कैसे हैं आप सब लोग, आज हम बनाएंगे ब्रैट पीजा, जो हम सब को ही बहुत ज्यादा पसंद होता है, तो चलिए शुरू करते हैं, हमने यहाँ प्याज ली है, टमाटर लिया है, और शुमला मिर्च ली है, और इसको बारी कट कर लिया है, चीज लिया है, नमक, पास्ता सॉस, ओरीगेनो, मिक्सर्ब, ब्लैक पेपर, मैंने यह बड़े साइस की ब्रैट ली है, सैंविच ब्रैट, थोड़ा ओल लिया है, तो चलिए, अब हम आगे का प्रोसेस करते हैं, अब हम एक बोल लेंगे, और इसमें अपने सारी कटी हुई, सबजियां डाल देंगे, टमाटर डाल देंगे, प्यास डाल देंगे, शिम्रा मिर्ज डाल देंगे, थोड़ा नमक एट करेंगे, ब्लैक पैपर, मिक्स हर्ब, इसमें चिली फ्लैक्स अल्रेड़ी है, और इगैनो, इसका एक मिक्सचर तयार कर लेंगे, यह हमारा मिक्सचर तयार हो गया है, अब हम ब्रैट का इक स्लाइज लेंगे, और इस पर पास्ता सॉस लगाएंगे, मिक्सचर डालेंगे इसके उपर, जो हमने बनाया था, अब हम इस पर चीज डालेंगे, तो दो दो टालेंगे, थोड़ा सा और इगैनो डाल देते हैं, इसी तरह से हम अपना दूसरा पीस भी तैयार कर लेंगे हमने अपने ये दो स्लाइस तैयार कर लिये हैं मैंने ये पैन गैस पर रख दिया है और ये काफी गर्म हो गया है इसको अब हम गैस को हलका कर देंगे और इसमें एक चमच तेल डालेंगे पूरे पैन पर फहलादेंगे अब मैं इसमें ये श्लाइस रखूँगी आप अब हम इसे ठग देंगे पाच मेंट के लिए जब तक हमारी चीस मैल्ट नहीं हो जाती है इसको हमारी चीस मैल्ट होने लगी है अब हम इसको निकाल लेंगे ये देखिए कितना यम्मी लग रहा है इसी तरह से हम और भी बना लेंगे तो लीजिए तयारे हमारे ब्रैट पीजा जो खाने में पीजा से कम नहीं लगते हैं अगर मेरी रेसिपी आपको अच्छी लगे तो प्लीज लाइक करें शेयर करें और सब्सक्राइब करें